Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी knitting पैटर्न। इस design को आप एज ए बॉर्डर या इसे फुल cardigan में, हाफ cardigan में या इसे gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, shawl में, स्टॉल में, मफरल में, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस design को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो सिक्स के मल्टीपल से होंगे, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे, एक फंदा साइड में design को इक्वल करने के लिए और टू फंदे स्टिच के होंगे। और ये जो design है टोटल फोर रॉ का design है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने ट्वेंटी वन फंदे लिए हैं, एटीन फंदे सिक्स के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में design को इक्वल करने के लिए और टू फंदे स्टिच के होंगे। और नीचे से मैंने अभी तक कोई भी रॉ नहीं निकाली है। अगर आप इसे एज ए बॉर्डर बनाना चाहते हैं तो आप नीचे से इसे ही इसे स्टार्ट कर सकते हैं, और अगर इसे ऊपर डालना चाहते हैं फुल cardigan में या हाफ sweater में तो इसके नीचे आप जो भी बॉर्डर बनाना चाहें वो बना सकते हैं, उसे उसके बाद आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए स्टिच सीधा बुन कर लेंगे। अब ये हमारा फर्स्ट फंदा है, इसको ऐसे बैक लूप से सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री। ये देखिए, ये हमने जो तीन फंदे सीधे बनाए हैं, फर्स्ट फंदा ऐसे उठाएंगे और आगे के दो फंदों के ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। फिर धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा इसको बैक लूप से सीधा बनाएंगे, धागा आगे, फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने देखिए तीन फंदे सीधे बुने, फिर एक फंदा दो फंदों के ऊपर से ड्रॉप किया, फिर एक फंदा उल्टा बुना, एक फंदा बैक लूप से सीधा बुना, फिर एक फंदा उल्टा बुना। ये देखिए इस पैटर्न में हमारी दो केबल डलती हैं, तीन फंदों की और तीन फंदों की। यहाँ पर हमारा एक फंदा डिक्रीज हुआ है जो हम आगे जाकर इसे इंक्रीज करेंगे। तो फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे बैक, वन टू थ्री। फर्स्ट फंदा लेंगे और आगे के फंदों के ऊपर से ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। फर्स्ट फंदा आगे के दो फंदों के ऊपर से ड्रॉप कर देंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बैक लूप से सीधा, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है रॉन्ग साइड, स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। अब देखिए ये फंदा हमने जो बैक लूप से सीधा बुना था उसे रॉन्ग साइड से भी बैक लूप से उल्टा बनाएंगे। देखिए ये उल्टा फंदा है, इसे सिंपली उल्टा ऐसे नहीं बुनना है, इसे हमने ऐसे बैक लूप से ऐसे लेंगे इसको और इसे उल्टा बनाएंगे। ये हम सीधी साइड से बैक लूप से सीधा बुनेंगे और उल्टी साइड से बैक लूप से उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, अब दो फंदे उल्टे बना लेंगे। ये हमने जो एक फंदा डिक्रीज किया था वो दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा जो हमने बैक लूप से सीधा बुना था उसे बैक लूप से ही उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा, एक फंदा बैक लूप से उल्टा, फिर से एक फंदा सीधा। धागा आगे करेंगे, फिर से दो फंदे, इनको उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, सीधा बुन लेंगे, धागा आगे, उल्टा फंदा बैक लूप से उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, बैक लूप से एक फंदा उल्टा, ए स्टिच उल्टा बनाएंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए थर्ड रो है राइट साइड, ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। अब देखिए स्टार्टिंग का सीधा फंदा है, इसे बैक लूप से सीधा बुनेंगे, धागा आगे, उल्टा फंदा उल्टा, धागा पीछे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास दो ही फंदे हैं, एक फंदा हमने ऊपर से उठाकर ड्रॉप करके इसका डिक्रीज किया था। अब इसे इंक्रीज करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर जाली डालेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से यहाँ पर तीन फंदे हो गए हैं। धागा आगे, अब नेक्स्ट तीन फंदों की केबल डालेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, सीधा फंदा बैक लूप से सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाली डाली और दूसरा फंदा सीधा बुना, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा बैक लूप से सीधा, एक फंदा उल्टा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा पीछे रखेंगे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे, दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे, दूसरा फंदा सीधा, धागा आगे, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बैक लूप से सीधा और लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड, ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। फिर देखिए एक फंदा इसको हम बैक लूप से उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे। अब देखिए एक फंदा उल्टा, जाली वाला फंदा भी उल्टा ही बनाएंगे, टू और एक फंदा और उल्टा, टोटल तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, धागा आगे, बैक लूप से एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा, एक फंदा बैक लूप से उल्टा, एक फंदा सीधा। फिर से धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा बैक लूप से उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा बैक लूप से उल्टा, ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए रो फोर कंप्लीट हो गई है और देखिए हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। एक बार देख लीजिए कैसे करेंगे। ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे, फिर फर्स्ट फंदा जो है इसको बैक लूप से सीधा बुनेंगे, धागा आगे सेकंड फंदा उल्टा है उल्टा बनाएंगे। अब तीन फंदे हैं, तीनों फंदे सीधे बनाएंगे। वन टू थ्री, फर्स्ट फंदा लेंगे और इसे ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। धागा आगे एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा बैक लूप से सीधा, धागा आगे एक फंदा उल्टा। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, थर्ड फंदा आगे के दो फंदों के ऊपर से ड्रॉप करेंगे। धागा आगे एक फंदा उल्टा, धागा पीछे बैक लूप से एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, थर्ड फंदा आगे के दो फंदों के ऊपर से ड्रॉप करेंगे, धागा आगे फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा बैक लूप से सीधा, एस टी सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। Second row wrong side, S stitch ऐसे ही उतार लेंगे, बैक लूप से उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा आगे दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा आगे बैक लूप से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा आगे बैक लूप से एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा बैक लूप से उल्टा, स्टिच उल्टा। ये देखिए सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही डिफरेंट सा पैटर्न है। इसे आप एज ए बॉर्डर या इसे फुल cardigan में, हाफ cardigan में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, shawl में, स्टॉल में, मफरल में, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये बनकर बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like, share एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching my video.